सो हलो एन वेलकम यूओ ओला हैं रोईत्रों माजें टीलर सो गाइस सच हम बात करने वाले वड़ाफन आइडिया एल्टेटी के बारे में तो गाइस काफी कुछ इसमें आमेजिंग होने वाला था बैट जो हम एक्पेक्टेशन्स थी स्टॉक को लेके उसके बिल्गुल अग कर देख सकता है इसा कुछ हम इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो काभी कुछ हम बाते करने वाले गए से इस वीडियो में तो अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉट शेर्स के अपडेट्स के लिए शेर्स के लिए उसके दीख रहाता आप देख सकता है जेरो पाच पयसे पर ये ट्रेट कर रहा था फिर 5.95 फैर फिर 6 पर या गया फिर ट्रेट कर रहा था पिर अच्छा पली उपर भी गया आता है जेरो चैनल पर फिर से नीचे आ गया और जहांसे यही पर इसने क्लोज कर दिया लगबग 5 बट अगर बात करें इसके चार्ट की जो इस वीडियो का जो important topic है हो है चार्ट तो चार्ट में क्या कुछ दिख रहा है हमें long time के लिए तो चार्ट क्या ही सिधा हम analysis करते हैं तो पिछला कुछ record अगर देखा जाए stock का तो इस stock यहां से हमें गिरता हुआ नजर आ रहा था Stock हमें यहां से गिरतावा नजर आ रहाता, कुन से levels है, इस levels है तो यहां पर अगर मैं trade line भना दूँ कुछ इस level की तो यहां से stock हमें गिरतावा नजर आ रहा है, कुछ double bottom sorry double top जैसा एक pattern मैंनेगा और यहां पर हमें break out मिलेगा break out मिले के बाद काफी है, इसमें गिरावाट देखने को बहली लगवा की 40 रुपे के price से stock काफी हद तक गिर गया, फिर उसके बाद अगर देखा जाए तो stock में back to back हमें गिरावाट यहां पर नजर आ रही देखने को मिल रही है फिर यहां से जो stock गिरना start हुआ, यहां से जो stock गिरना start हुआ, तो यह सीधे इसकी गिरावाट कहाँ पर रुकी, तो guys दूर, sorry, 3 रुपे पर stock सीधा, यही पर इसकी गिरावाट रुकी है और इसके बाद क्या कुछ हम expect कर रहे थे, कि मैं expect कर रहे थे हम, कि यही से support लेकि उपर की और जाया, बट वैसा कुछ हुआ नहीं stock में, बट अभी इसने support लिया था, 3 रुपे, 0-5 पेसे पर, तो thumbnail में आपने देखी लिया होगा, कि 3 रुपे तक stock जाने वाला है, तो अब बचके रही है, तो मैंने जो जैसा बोला है, कि इसी level के basis से में रहा बला था, क्योंकि यहाँ से जब A stock नीचे आया था, उपर इसे यहाँ पर rejection मिला था, rejection मिला, फिर नीचे आया, फिर उपर गया, फिर यहाँ पर इसने breakout मिला, तो इस level पर A support ले रहा था, तो एक important support level यहा पर बंद रहा था, यहाँ पर इसे rejection मिला, यहाँ पर rejection मिला, यहाँ पर breakout मिलने के बाद काफी हद तक stock उपर भी गया था, लगबग आप देख सकता, 3 रुपर के price से stock चली आता, 13 रुपर के price तर, कुछ इस level तक stock आ गया था, बट एसा जिसा हमने expect किया था, कि यहाँ से त stock में हमें गिरावट देखने को मिल रही है, 7 रुपर का जो target, 7 रुपर का जो level था, 7 रुपर 95 पेसे का यह वाला, यह वाला, यह वाला, यह वाला, यहाँ पर हमें breakout मिला, यहाँ पर rejection मिला, यहाँ पर नीचे के और हमें breakout मिला, तो वही कुछ इसमें हमें देखने को मिल र रहा है अगर कोई इसमें अच्छी न्यूज आती है बड़ा investment इसमें अगर होता है तो यही से reverse हो जाएगा बट ऐसा होता हुआ मुझे विल्कुल भी इसमें नजर नहीं आ रहा है क्योंकि काफी कुछ predictions भी कई predictors ने prediction किये कि किसी level तक इस्टॉक आ सकता है तो किस basis पर आ सकता है तो यही वो level है यही वो level से जिनके basis पर कई सारे predictors कहते हैं कि इस level तक इस टॉक आ सकता है तो देखना होंगा कि कब तक यह stock निचा आता है वही अगर चार्ट के अगर बात करें financials अगर इसकी reports को हम देखें तो stock में हम देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो company के पास ज्यादा पेजानी है company के हातों में स्रीफ आप देख सकते हो अगर March 2021 की बात करूँ तो 22 billion का amount है चाहे तो company काफी कुछ हद तक उपर इसे ले जा सकती है percentage में भी अगर हम देखें तो काफी percentage में भी उपर जाता हो हमें stock दीख रहा है विट अगर च्यान्नों billion का इसका revenue था 6-9 billion का और 59 billion का इसका cash of hand अगर बात करें तो company के हाथ में 22 billion रुपए अभी भी है तो अगर बात की जाए तो अब देख सकते revenue अगर March 2020 की बात करूँ December 2020 की तो company के पास बहुत सारा पेसा था अगर March 2020 की बात करें तब भी पेसा था बट अभी अभी कम हुआ है बट अगर comparison की किया जाए अगर जियो और वड़ा फोन में अगर comparison किया जाए दोनों companies में तो काफी हद तक हमें इसमें returns हमें देखने को मिल सकते हैं बट देखना होगा कि आगे इसमें क्या होता है क्योंकि subscribers यहीं सी वड़ा फोन के आसपास ही इसके भी subscribers है वही one month month की बात कर दो स्टॉक काफी हमें गिराट में देखने को मिल रहा है अगर पिछले काफी records को देखा जाए पिछले काफी records को अगर देखा जाए तो आप देख सकते हो कि 74 रुपिस पे trade कर रहा था कभी stock फिर लगबग ये गया था एक सो अठरा पर बट अभी ये नीचे की और ही आ अच्छी बात है वही अगर बात करें इसके बाउन भी क्या ही की तो 13 रुपिस पेसे बाउन भी का ही है और बाउन भी के लोग के अगर बात करें तो 4 रुपे 5 पेसे इसका लो है वही अगर ही की बात करू तो 6 रुपे 10 पेसे इसका ही है अगर लोग के अगर बात करू तो open भी ये हुआ था 6 रुपे 5 पेसे पर तो देखना होंगा guys आगे इसमें क्या कुछ हो सकता है अगर long term के लिए आप इसमें जाना चाते हो तो आपको wait करना होगा क्योंकि चार्ट में तो वही बता रहा है आप देख सकते हो कि चार्ट technical analysis कभी गलत नहीं होता है वही ये 3 रु नहीं बना सकते हैं ज्यादा कुछ ची kadar नहीं सकते हैं तो ठीक है हमने सीधा सा इसमें trade line बना दिया trade line के basis पर अगब zeront और में बना दू है तो दिछते हैं क्या कुछ हो सकता है तो यहाँ पर भी अगर trade line बना दीजा तो यहाँ पर भी हमें नीचे की और ही इसे breakout मिलता हुआ दिखेगा तो नीचे की और यह breakout हमें आप पर मिलता हुआ दिखेगा देखना होंगा कि क्या होता है अगर यहाँ पर breakout मिलता है तो यही से पिर से यहां पर उठतावा नजर आ राता तो देखना होंगा कि इस लेवल पे सपोर्ट लेता है या नहीं लेता है तो गॉइस देखना होंगा आगे क्या होता है वेट करना होंगा कि क्या होंगा आपको Patience Liz में वेट करना है अगर आपको बड़ा फोन आइडिया में अपने पेसे लगाए हो तो 3 रुपे के लेवल से ही सपोर्ट लेंगा या फिर 4 रुपे 55 पेसे के लेवल से सपोर्ट लेने वाला है सो गाइस वीडियो अगर पसंद आओ तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना ठेंक यू